हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel crazy designs. आज के इस Photoshop tutorial में हम सीखेंगे अगर आप अपने किसी बैकग्राउंड में डॉलर बिल के साथ या किसी भी इमेज के साथ इस तरह का Random fill Pattern अप्लाई करना चाहते हैं तो बहुत आसानी के साथ हम कैसे कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। हमें इसका पैटर्न क्रिएट करना है। इसके लिए हम सबसे पहले इसकी सिलेक्शन बनाएंगे और इसका बैकग्राउंड रिमूव करेंगे। इसके लिए हम यहाँ से जाएंगे सिलेक्ट में और यूज़ करेंगे सब्जेक्ट। आप देख सकते हैं उसने इस डॉलर बिल की सिलेक्शन बना दी है। हम थोड़ा इस तरह जूम कर लेते हैं। यहाँ पर सिलेक्शन कुछ ठीक नहीं है, इसके लिए मैं यहाँ से क्विक सिलेक्शन टूल सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से हम सिलेक्शन ठीक करेंगे जहाँ से भी सिलेक्शन इसकी ठीक होने वाली है। इस तरह सिलेक्शन ठीक कर लेने के बाद हम यहाँ से ऐड अ लेयर मास्क करेंगे। इस वाले आइकन पे आप क्लिक कीजिए। आप देख सकते हैं उसने इसका बैकग्राउंड मास्क कर दिया, यानी इसको रिमूव कर दिया है। अब हम यहाँ से रेक्टिकल मार्केट टूल सेलेक्ट करेंगे और इस तरह से एक सिलेक्शन बनाएंगे जो कि डॉलर बिल से दो से तीन पिक्सल्स एक्स्ट्रा की सिलेक्शन होगी। इस तरह से मैं इसकी एक सिलेक्शन बना लेंगे। ये सिलेक्शन बना लेने के बाद हम यहाँ से जाएंगे एडिट में और यहाँ से हमें यूज़ करना है डिफाइन पैटर्न। हमारा ये डिफाइन पैटर्न हाईलाइट इसलिए नहीं है क्योंकि इस वक्त हमारा मास्क सेलेक्ट है। हमें इस वाले पैनल को सिलेक्ट करके रखना है। ये देखिए मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ। अब मैं जाऊँगा एडिट में और यहाँ से यूज़ करेंगे डिफाइन पैटर्न। यहाँ पैटर्न को आप कोई भी नाम दे सकते हैं। मैं इसको डॉलर बिल के नाम से ही सेव कर देता हूँ और यहाँ से ओके कर देंगे। अब हम उस डॉक्यूमेंट में जाएंगे जहाँ हमने इस पैटर्न को फिल करना है। यहाँ इस डॉक्यूमेंट में आने के बाद हम यहाँ से एडिट में जाएंगे और यहाँ से यूज़ करेंगे फिल। यहाँ फिल में आने के बाद आप यहाँ कंटेंट्स के इस ड्रॉप डाउन पर क्लिक कीजिए। आप यहाँ से यूज़ करेंगे पैटर्न। कस्टम पैटर्न के इस ड्रॉप डाउन पे आप क्लिक कीजिए। आप यहाँ स्क्रॉल करके देख सकते हैं, यहाँ पे आपका ये वाला पैटर्न जो हमने डिफाइन किया था डॉलर बिल का, ये दिख रहा है। हम इसको सिलेक्ट करेंगे। इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ स्क्रिप्ट का एक ऑप्शन है, हम इसको चेक कर देंगे और इस वाले ड्रॉप डाउन पर क्लिक करने के बाद हम यूज़ करेंगे रैंडम फिल। ब्लेंडिंग मोड आपका नॉर्मल होना चाहिए, ओपेसिटी हंड्रेड परसेंट और हम यहाँ से ओके कर देंगे। अब आप इस रैंडम फिल वाली विंडो में आ जाएंगे। यहाँ आने के बाद आप इसकी वैल्यूज़ को चेंज करेंगे। यहाँ डेंसिटी को हम फुल कर देंगे, मिनिमम स्केल फैक्टर को हम यहाँ वन वैल्यू देंगे, मैक्सिमम स्केल फैक्टर को भी हम यहाँ वन वैल्यू देंगे। इसके बाद हम यहाँ नीचे आएंगे, रोटेट पैटर्न को हम चेक रखेंगे, कलर रैंडमनेस को हम यहाँ बिल्कुल माइनस की तरफ ले जाएंगे यानी ज़ीरो कर देंगे और ब्राइटनेस रैंडमनेस को भी हम यहाँ से ज़ीरो कर देंगे। आप देख सकते हैं प्रीव्यू में आपका वो पैटर्न भी दिख रहा है। ये सेटिंग्स करने के बाद आप यहाँ से ओके कर दीजिए। आप देख सकते हैं आपके बैकग्राउंड में डॉलर बिल का Random fill Pattern अप्लाई हो चुका है। इन इजी स्टेप्स के साथ आप अपने बैकग्राउंड में कोई भी Random fill Pattern अप्लाई कर सकते हैं। I hope आपको आज का छोटा सा ट्रिक अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को SCRIBE कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू Tutorial के साथ। Thank you.